आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं IPL 2012 फाइनल के हीरो मनविंदर बिस्ला के बारे में। मलविंदर बिस्ला का करियर किन किन IPL टीम के लिए वो खेल चुके हैं और अभी वो क्या कर रहे हैं, ये सभी चीजें आपको जानने को मिलेंगी इस वीडियो से। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप में चाहे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब पर नोटिफिकेशन लीजिए ताकि आप आने वाले वीडियो। मलविंदर 20 लाख का जन्म 27 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हरियाणा में हुआ था, लेकिन हरियाणा के लिए उनको ज्यादा रणजी ट्रॉफी मैच खेलने का मौका नहीं मिला, इसीलिए अपने करियर के शुरुआती दौर में उन्होंने ज्यादातर डोमेस्टिक मैचेस हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर की रणजी टीम के लिए खेला। 2002 में बिस्ला का सिलेक्शन इंडिया टीम में हुआ और India under 19 versus under 19 team के बीच हुए टेस्ट मैच में बिस्ला इंडिया के कैप्टन भी थे। IPL कैरियर की बात करें तो डेक्कन चार्जर्स ने 2009 में सबसे पहले बिस्ला को अपनी टीम में शामिल किया था, लेकिन वो डेक्कन चार्जर्स के लिए कोई भी मैच नहीं खेल पाए। हालांकि डेक्कन चार्जर्स उस साल चैंपियन बनी थी। फिर 2010 में 20 लाख किंग ग्यारह पंजाब टीम का हिस्सा थे, लेकिन वहां भी उनको ज्यादा मौके नहीं मिले। 2011 में कोलकाता नाइट राइडर्स ने बिस्ला को अपने टीम में साइन किया और फिर आया 2012 का वो फाइनल मैच जब मलविंदर बिस्ला को ब्रैंडन मैकुलम क्रिस डाक के तरफ से खेलने का मौका मिला। IPL का फाइनल मैच और सामने थी चेन्नई सुपर किंग्स जैसी दो बार की चैंपियन टीम और केकेआर को मिला था एक सौ बानवे का टारगेट एल। जब केकेआर की टीम मुसीबत में नजर आ रहा था तब बिस्ला ने जैक कैलिस के साथ मिलकर 145 रन का साझेदारी किया और बहुत ही कमाल का बैटिंग किया। स्पेशली जिस तरह से मनविंदर बिस्ला ने चेन्नई के स्पिनर्स को खेला वो काबिले तारीफ था। 20 लाख की नवासी की शानदार पारी के वजह से केकेआर IPL 2012 फाइनल जीता। उसके बाद IPL 2013 में भी केकेआर टीम ने बिस्ला को मौके दिए, लेकिन बिस्ला का परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा अच्छा नहीं था। IPL 2014 में भी केकेआर टीम का हिस्सा थे बिस्ला, लेकिन उनको ज्यादा मौके नहीं मिले और 2014 में भी केटीआर ने IPL जीता। उसमें 2015 में बिस्ला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तरफ से खेले और वो उनका आखिरी IPL सीजन था। उस सीजन भी बिस्ला का परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा अच्छा नहीं था और उसके बाद आने वाले सीजन में बिस्ला अनसोल्ड रहे। ओवरऑल IPL करियर की बात करें तो बिस्ला ने उनतालीस मैचेस खेले जहां पे 21 के एवरेज और 113 के स्ट्राइक रेट के साथ बिस्ला ने सात सौ अट्ठानवे रन्स बनाए। करेंटली बिस्ला गोवा टीम के लिए रणजी ट्रॉफी और डोमेस्टिक मैचेस खेलते हैं। कहीं ना कहीं बिस्ला एक बहुत ही टैलेंटेड बल्लेबाज रहे हैं। स्पेशली IPL में उन्होंने कई बार अपने टैलेंट का परिचय भी दिया।
लेकिन क्योंकि कॉन्स्टेंटली मनविंदर बिस्ला अपने परफॉर्मेंस और कंटिन्यू नहीं रख पाए, इसीलिए वो IPL में ज्यादा दिन सस्टेन नहीं कर पाए। इसके अलावा जिस टाइम पे मनविंदर बिस्ला ने खेलना स्टार्ट किया, उस टाइम पे महेंद्र सिंह धोनी के अलावा और किसी इंडियन विकेटकीपर बैट्समैन को इमेजिन नहीं किया जा सकता था और इसीलिए कहीं ना कहीं बिस्ला को इन इंडियन टीम में भी मौका नहीं मिला। लेकिन बिस्ला ने जिस तरह की पार्टी 2012 IPL फाइनल में खेली, वो कोई भी केटीआर फैन नहीं बोल सकता और 20 लाख की सुपारी कहीं ना कहीं हमेशा ही IPL फैंस और क्र फैंस के जेहन में रहेंगी।